ये है हमारा हिस्ट्री क्लास नाइन्थ का चैप्टर नाइन सी। नाइन चैप्टर के तीन पार्ट्स थे, नाइन ए, नाइन बी और नाइन सी। तो नाइन ए और नाइन बी हम पढ़ लिए हैं। ये लास्ट चैप्टर है नाइन सी हिस्ट्री का, क्लास नाइन हिस्ट्री का लास्ट चैप्टर है कौन सा, नाइन सी। इसके पहले जितने भी चैप्टर्स हैं वन टू नाइन भी हम कंप्लीट कर चुके हैं, तो आप उसको वीडियोस देख सकते हैं। ठीक है, नाइन सी पढ़ते हैं, कौन सा है, industrial revolution. Industrial revolution क्या है? ये एक ऐसा रिवॉल्यूशन है जब जो मशीनरीज हैं, बहुत ढेर सारी इंडस्ट्रीज़ बनना स्टार्ट हो गई, सारे वर्क जो हैं डोमेस्टिक वर्क्स जो आ, कई लोग मिलकर कोई वर्क कर रहे थे तो उसको मशीन के थ्रू करने लगे। वही क्या है, बड़ी फैक्ट्रीज बनने लगी, इंडस्ट्रीज़ बनने लगी, वही रिवॉल्यूशन क्या है, industrial revolution. ठीक है, देखते हैं। Industrial revolution term used by French socialist Blanqui in 1837। 1837 में कौन, ब्लैंकी फ्रेंच के एक सोशलिस्ट थे, मीन्स जो सोशल वर्कर होते हैं या जो सोशलिस्ट होते हैं वो कौन, ब्लैंकी कहाँ के थे, फ्रेंच के थे, मीन्स फ्रांस के थे। इन्होंने वर्ड दिया industrial revolution, मतलब industrial revolution वर्ड देने का मतलब है कि हम कैसे जो भी वर्क है, ठीक है, हम कैसे इंडस्ट्रीज़ के थ्रू कर सकते हैं, फैक्ट्रीज मशीनरी के थ्रू हम कैसे वर्क को कर सकते हैं। ठीक, इसके बाद इसको अडॉप्ट कौन किए, मतलब इन्होंने तो एक कह लें तो थ्योरी की तरह दे दी industrial revolution के बारे में, लेकिन उसको अडॉप्ट कौन किया, industrial revolution को लागू कौन किए, ब्रिटिश के एर्नोल्ड टोइनबी। ठीक है, ब्रिटिश मीन्स इंग्लैंड के कौन, एर्नोल्ड टोइनबी, इन्होंने industrial revolution को अडॉप्ट किया और जो डोमेस्टिक वर्क्स होते थे हैंड के थ्रू लोग करते थे उसे मशीनरी की हेल्प से करना स्टार्ट कर दिए। इस एज को मशीन एज भी कहते हैं, मतलब End of eighteenth eighteenth century के लास्ट में, मीन्स जब एटीन सेंचुरी एंड हो रहा था तब, और नाइनटीन सेंचुरी के बिगनिंग टाइम में, यही टाइम पीरियड था जब Industrial Revolution स्टार्ट हुआ था। मीन्स सारी मशीनरी, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज ये सब डेवलप्ड होना स्टार्ट हो गई थी। जब ये जो टाइम था एंड ऑफ एटीन सेंचुरी और नाइनटीन सेंचुरी, इसे क्या कहते हैं? मशीन एज। ठीक है, मशीन एज क्यों कह रहे हैं? क्योंकि उस टाइम से, मतलब उस टाइम पे मशीन जो है वो बढ़, अ, बनने लगी थी, उसकी हेल्प से वर्क होने लगे थे। ठीक है, बिगेस्ट रिवॉल्यूशन, Industrial Revolution सबसे बिगेस्ट रिवॉल्यूशन था पूरी हिस्ट्री में। ठीक है, समझ में आया इतना? अब Industrial Revolution से क्या हेल्प हुई? अब Industrial Revolution, जो लोग मान लीजिए कोई वर्कर्स हैं, कोई भी चीज़ है, अगर मान लीजिए एक टेबल बन रही है तो एक मैन कितने टाइम में कुछ ही, कुछ लिमिटेड ही बना पाएँगे, वर्कर्स जो हैं कुछ लिमिटेड टेबल ही बना पाएँगे। लेकिन जब मशीन्स आ गई तो लार्ज नंबर ऑफ, अ, नंबर्स में बनने लगी, बहुत ढेर सारी टेबल्स बनने लगी, जिसकी वजह से वो एक्सपोर्ट करने लगे, दूसरी जगह पर सामान को बेचने लगे, जिससे इनकी कैपिटल भी बहुत अच्छी हो गई। कैपिटल क्या है? कैपिटल मतलब एक तो कैपिटल हो गया जो स्टेट के कैपिटल होते हैं, कंट्री की कैपिटल होती है वो अलग कैपिटल है। ये कौन सी कैपिटल है? ये वेल्थ वाली कैपिटल है, मीन्स जो कितना उनके पास पैसा है। ठीक है, वेल्थ, ये कैपिटल क्या है? वेल्थ है। समझ में आ रहा है? तो इससे क्या हुआ, इनकी कैपिटल जो है स्ट्रांग होने लगी, मतलब इनके पास पैसे जो है, इनकी इनकम बहुत ज़्यादा होने लगी और ये कंट्री काफ़ी ज़्यादा पावरफुल होने लगा और काफ़ी वेल्थ से, मीन्स पैसों से काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो गया था। अब जिस कंट्री के पास, आ, मतलब जिसके पास ज़्यादा पैसा होगा उतनी ज़्यादा और भी चीज़ों को डेवलप। जब इंग्लैंड में ज़्यादा पैसा हुआ तो अपनी नेवल आर्मी है या जो भी उनकी आर्मी है उसे और स्ट्रॉन्ग किए, जो भी वेपन्स हैं और ज़्यादा वेपन्स बनवाए और ज़्यादा इम्पोर्ट किए, एक्सपोर्ट किए। तो इससे क्या हुआ, इनकी जो कंट्री की जो वेल्थ थी वो काफ़ी हद तक सुधर गई थी और काफ़ी ज़्यादा पैसा इनके पास हो गया था। ठीक है, समझ में आया इतना? अब हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं।
Beginning in England, main causes. England में industrial revolution स्टार्ट हुआ, ठीक है, स्टार्ट हुआ तो उसके कॉजेज क्या थे, क्यों स्टार्ट हुआ industrial revolution? ये कब हुआ है? 1750 एडी में। 1750 एडी में बिगिन हुआ है, मीन्स स्टार्ट हुआ है industrial revolution. कॉजेज क्या है देखते हैं। इन्वेंटिव जीनियस, इन्वेंटिव जीनियस मतलब वहाँ, अ, पर जो इंग्लिश पीपल थे, मीन्स जो इंग्लैंड के लोग थे, वो क्या हो गए थे, थोड़ा जीनियस हो गए थे। जीनियस मतलब उन्हें पढ़ने लिखने का मौका मिला और वो और चीज़ों के बारे में इन्वेंट करने की सोचने लगे कि हम इस चीज़ कैसे इस चीज़ को बना सकते हैं, ठीक है, अगर कोई चीज़ हो रही है तो क्यों हो रही है, कैसे हो रही है, तो ये सब चीज़ें जो है जो लोग थे वो सोचने लगे, एक दूसरे शेयर करने लगे और फिर और नई चीज़ों का इन्वेंशन करने लगे, ठीक है। ये भी एक रीज़न है कि जब कोई चीज़ के बारे में सोचेंगे, उसको ट्राई करेंगे, तब जाकर ही कोई चीज़ बनेगी। अब मशीन है, पहले से तो उन्हें नहीं पता था कि हाँ मशीन किस तरह से बनती है या कैसे वर्क करती है। ये सब वहाँ के लोग जो हैं, वो जो जीनियस लोग थे, वो सब मिल करके मशीनरीज को, इंडस्ट्रीज़ को, ये सब बनाना स्टार्ट किए। पीस एटमॉस्फेयर, पीस एटमॉस्फेयर मतलब इंग्लैंड का जो एटमॉस्फेयर था वो काफ़ी शांत माहौल था, ठीक है, मीन्स काफ़ी शांति थी वहाँ पर, कोई वॉर नहीं होती थी, कोई फाइट नहीं एक दूसरे से, मतलब लड़ाई झगड़ा कुछ नहीं होता था। और ये भी क्या है, इस वजह से वहाँ का एटमॉस्फेयर काफ़ी अच्छा था, काफ़ी शांत था, जिससे वो industrial revolution को और अच्छे से बढ़ावा दे सके। नेक्स्ट है increase in demand of English goods. Increase in demand of English goods मतलब इंग्लैंड में कोई सामान बन रहा है, ठीक है, मान लीजिए वहाँ पर टेबल ही लेते हैं, मान लीजिए वहाँ के जो टेबल जो बना रहे हैं, नॉर्मली जो लोग बना रहे हैं, कोई मशीनरी के हेल्प से नहीं, ऐसे ही बना रहे हैं, फिर उसको क्या कर रहे हैं, बना करके उसको एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मतलब बाहर देशों में बेच रहे हैं और दूसरी कंट्रियों में बेच रहे हैं। उससे क्या होगा, अब बाहर के लोगों को इन्हें पसंद आ गई, इनके जो गुड्स हैं, इनके जो सामान हैं, उन्हें पसंद आ गई, तो और डिमांड करने लगे कि हमें और चाहिए, ये गुड्स जो है, ये सामान हमें और चाहिए। लेकिन अगर जो, अ, मैन है, मतलब कोई इंसान कितना वर्क कर सकता है एक टाइम पे, मान लीजिए एक दिन में दस टेबल बना पाएगा, ठीक है। तो अब दस बना लिया, बीस बना लिया, लेकिन इससे तो पॉसिबल नहीं था कि मतलब हर जगह एक्सपोर्ट कर देना, हर जगह उसको बेचना, इतना भी आसान नहीं था। फिर क्या हुआ, ज़्यादा डिमांड होने की वजह से फिर क्या हुआ, मशीनरी बनाने लगे कि जिससे हम एक दिन में वन लाख, टेन थाउजेंड्स, थाउजेंड्स इस तरह के हम एक दिन में आसानी से उस सामान को, उस गुड्स को बना सकें और ईज़िली हम जा कर के दूसरों की जो डिमांड है उसको हम पूरी करें। और अगर हम डिमांड पूरी करेंगे, अपने सामान को हम वहाँ बेचेंगे, उससे क्या होगा, हमारी वेल्थ जो है वो भी इंक्रीज हो जाएगी। नेक्स्ट है colonial empire and superior navy. Colonial empire मतलब जो ब्रिटिशर्स थे, जो इंग्लिश पीपल थे, उनका क्या था, दूसरे कंट्रियों में भी इनका राज था, दूसरे कंट्रियों को भी कंट्रोल करते थे। वहाँ से क्या करते थे, दूसरे कंट्रियों से रॉ मटेरियल ला करके, मतलब एकदम चीप रेट में, एकदम सस्ते रेट में वहाँ से सामान ले आ करके अपने मशीन में बनाए और इसको फिर वापस से एक्सपेंसिव में बेच दिए, ठीक है, मीन्स और महंगे रेट में जा करके बेच दिए। कॉलोनियल एम्पायर दूसरी जगह पर उनका राज था, दूसरे जगहों से रॉ मटेरियल भी मंगा लेते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर लेते थे। सुपीरियर नेवी, नेवी मीन्स जो भी शिप से जो भी गुड्स एक्सपोर्ट होते थे, ठीक है, ओशियन के थ्रू, सी के थ्रू, वहाँ पर नेवी भी होना ज़रूरी है, उसकी प्रोटेक्शन करना, कोई गुड्स जा रहा है शिप से तो उसकी प्रोटेक्शन करना, तो ये सब चीज़ें थी। नेवी बहुत स्ट्रांग थी उनकी, नेवल आर्मी जो थी, ये भी एक कॉज है कि जिससे वो आसानी से अपने गुड्स को दूसरी जगह पर एक्सपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कैपिटल। कैपिटल मतलब इंग्लैंड में पर्याप्त पैसे थे, ठीक है, इतना पैसे थे उनके पास कि वो मशीनरी को डेवलप कर सकते थे। ये भी एक रीज़न है। अगर पैसे नहीं है उनके पास, अगर उनकी वेल्थ अच्छी नहीं है, तो उतनी बड़ी मशीनरीज वगैरह नहीं डेवलप करवा कर पाएंगे। ये भी एक रीज़न है, उनके पास उतना पैसा था कि वो मशीन्स को बना सके, ठीक है। नेक्स्ट है Coal, iron, hydroelectric power. मतलब इंग्लैंड में जो रिच सोर्स था, मीन्स बहुत ज़्यादा वहाँ पर पाया जाता था क्या? कोल, आयरन और hydro electric power. Coal, iron England में बहुत ज़्यादा हो आ, पाया जाता था। हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर मतलब जो वाटर से जनरेट होती है इलेक्ट्रिसिटी, जो पावर वाटर से जनरेट होती है वही क्या है? हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर। ये भी जनरेट कर लेते थे इंग्लैंड के लोग। उससे क्या हुआ, अब मशीनरी है, कोई भी मशीन है तो उसे चलने के लिए इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, इलेक्ट्रिसिटी चाहिए, फ्यूल्स चाहिए जिससे वो बना सके। और मेन क्या है? आयरन। जो जितनी भी मशीन्स होती हैं वो किससे बनी होती हैं? आयरन से बनी होती हैं। तो इतनी बड़ी मशीन को बनाने के लिए आयरन चाहिए जो इनके पास मौजूद था। ठीक है, ये भी इनको हेल्प हुई कि इतना ज़्यादा आयरन होने की वजह से वो आसानी से मशीन को बना सके। ठीक है, और इलेक्ट्रिसिटी भी थी इनके पास, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर भी लोग जनरेट कर लेते थे। ये भी एक कॉज है। नेक्स्ट है चीपर लेबर। चीपर लेबर मतलब जो वहाँ के लोग थे, मीन्स इंग्लैंड में ही जो लोग थे <coughs> जिनकी मशीन्स थी, उनके पास तो कोई बहुत पैसे थे, और वो क्या करते थे, जो दूसरी जगहों पर जो फार्मर्स हैं या जो भी आर्टिशंस हैं, जो भी कारीगर हैं, कुछ पॉट्स बना रहे हैं, कोई आर्किटेक्चर बना रहे हैं, कोई मूर्ति बना रहे हैं, तो ये सब लोग को बुला लिए कि हम अपनी फैक्ट्री में आपको काम देंगे। ठीक है, और जो फार्मर्स थे, जो छोटे-छोटे फार्मर्स थे, बहुत ज़्यादा इनकम नहीं हो पाती थी, उन्हें भी बुला लिए और एक चीप रेट में, मतलब बहुत उनसे काम बहुत करवाते थे, लेबर से काम बहुत करवाते थे, लेकिन जो उनकी पेमेंट थी, मीन्स जो उनकी वेजेस थी, जो उन्हें पैसे देते थे, वो बहुत ही कम देते थे। ठीक है, इससे क्या हुआ, इनकी चीप लेबर मीन्स लेबर जो है वो भी सस्ती है, इससे भी और ज़्यादा वर्क करवा रहे थे। नेक्स्ट है means of transport. Transport system भी अच्छा था। ट्रांसपोर्ट सिस्टम जिससे <coughs> जिससे क्या कर सकते थे, इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सकते थे, एक जगह से दूसरी जगह सामान आसानी से ला जा सकते थे। ठीक है, ये क्या हो गए कॉजेस, कौन कौन से? Inventive genius, peace atmosphere, increase in demand of English goods, colonial empire and superior navy, capital, coal, iron, hydroelectric power, cheaper labour and means of transport. Clear हुआ इतना? नोट कर लीजिए, हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं।
Industrial revolution in other countries. Industrial revolution England में स्टार्ट हुआ है। इसके बाद किन किन कंट्रियों में स्टार्ट हुआ है ये देखते हैं। कॉकविल, इंग्लिशमैन, कॉकविल कौन है? ये एक इंग्लैंड के ही हैं, इंग्लिशमैन है, जिन्होंने हेल्प की बेल्जियम में, बेल्जियम में हेल्प की इंडस्ट्री को सेटअप करने में। ठीक है, बेल्जियम में जा कर के वहाँ पर मशीन्स को कैसे सेटअप करें, इंडस्ट्रीज़ बनाना, ये वहाँ पर बेल्जियम में कौन हेल्प किए हैं? कॉकविल। ठीक है, नेक्स्ट है डोगलस। डोगलस क्या किए हैं? टेक्सटाइल मशीन कहाँ पर बनवाए? फ्रांस में। ठीक है, टेक्सटाइल मशीनरी जो है कहाँ पर बनवाए हैं? फ्रांस में। कौन? डोगलस। फिर है जर्मनी में टेक्सटाइल इंडस्ट्री बनी। जर्मनी में भी टेक्सटाइल सबसे पहले कहाँ स्टार्ट हुआ है? इंग्लैंड में। इसके बाद फिर धीरे धीरे बेल्जियम, फ्रांस, जर्मनी, जापान, इन सब कंट्रियों में स्टार्ट हो गया। जर्मनी में टेक्सटाइल इंडस्ट्री बनी और जर्मनी में ही सबसे पहली जो रेलवे लाइन थी, ठीक है, वो बनी है कब? 1839 में। पहली रेलवे लाइन कहाँ पर ओपन हुई है? मीन्स सबसे पहली रेलवे लाइन कहाँ पर बिछी है? 1839 में। कहाँ पर? लिप्जिग एंड ड्रेसडन में। ठीक है, लिप्जिग और ड्रेसडन के बीच में रेलवे लाइन बनी है। अगर रेलवे लाइन बनी है इसका मतलब है कि जो ट्रेन्स हैं इन सब का बनना स्टार्ट हो गया था। ठीक है, कब? 1839 में जर्मनी में। नेक्स्ट है रशिया में इंडस्ट्रियल ग्रोथ आफ्टर 1917। रशिया में 1917 के बाद इंडस्ट्रियल ग्रोथ जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हुई थी। ठीक है, मीन्स 1917 के बाद इंडस्ट्रियल में ग्रोथ आया कहाँ पर? रशिया में। रशिया में 1970 के बाद और ज़्यादा इंडस्ट्रीज़, मशीनरीज, फैक्ट्रीज ये सब बनना स्टार्ट हो गई थी। नेक्स्ट है USA textile producing and exporting by 1820। USA में टेक्सटाइल मशीनरीज हो गई, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज हो गई, जिससे वो टेक्सटाइल को और ज़्यादा प्रोड्यूस कर रहे थे और ज़्यादा सामान बन रहा था उनका, और एक्सपोर्ट करना भी स्टार्ट कर दिए थे 1820 में। ठीक है, यूएसए दूसरी कंट्रियों में टेक्सटाइल्स को एक्सपोर्ट करना भी स्टार्ट कर दिए थे कब? 1820 में। ठीक, नेक्स्ट है 1914 में जापान कौन कौन सी फैक्ट्रीज बना ली है? इंडस्ट्रीज केमिकल्स की, स्टील, शिप्स की। ठीक है, 1914 में जापान क्या किए? केमिकल की इंडस्ट्रीज बन गई, स्टील की इंडस्ट्री बन गई और शिप्स बनने की इंडस्ट्रीज वहाँ पर डेवलप हो गई थी। समझ में आया इतना? नोट कर लीजिए। अब हम देखते हैं कि Industrial Revolution इंग्लैंड में कैसा था। ठीक है, नेक्स्ट है Industrial Revolution in England. England में Industrial Revolution कैसा था? फर्स्ट वाज कॉटन। सबसे पहले जब इंडस्ट्रीज, Industrial Revolution स्टार्ट हुआ, इंडस्ट्रीज बनी, तो सबसे पहले किस चीज़ की इंडस्ट्री बनी है? फैक्ट्री बनी है कॉटन की। मतलब जो कॉटन से बने गुड्स थे, जो टेक्सटाइल्स थी, जो क्लोथ्स बनते थे, थ्रेड बनते थे, ये सब चीज़ें स्टार्ट हुई। सबसे पहले किस, कौन सी मिल स्टार्ट हुई है? कॉटन मिल। ठीक है, कॉटन इनके पास तो था नहीं, मतलब इंग्लैंड के पास कॉटन नहीं था, तो ये रॉ कॉटन मंगाते थे दूसरी कंट्रियों से। ठीक है, और दूसरी कंट्री से रॉ कॉटन मंगा करके अपनी जो मिल थी वहाँ की, जो इंडस्ट्रीज थी, उसमें उस कॉटन से थ्रेड बनाते थे, यार्न बनाते थे, क्लोथ्स बनाते थे और फिर उसको और ज़्यादा महँगे रेट में दूसरी जगह, मतलब वापस से उन कंट्रियों में या और दूसरी कंट्रियों में उसे एक्सपोर्ट करते थे। ठीक है, 1760 में importing 2.5 million pound raw cotton and in 1787 importing 22 million pound raw cotton. 1760 में मतलब कॉटन बना, मतलब कॉटन मिल स्टार्ट हुई, तो कॉटन दूसरी कंट्रियों से लाए, तो अब उतना ज़्यादा मतलब और मशीनरीज में पैसे लग गए। फिर कुछ कॉटन वहाँ से मंगाए दूसरी कंट्री से, अपने सस्ते दामों में मंगाए, उससे गुड्स बनाए, जो भी सामान बनते थे उसे बनाए और फिर वापस से उन्हें महँगे दामों में बेच देते थे, जिससे पैसे भी काफ़ी हो गए थे। तो 1760 में ये 2.5 मिलियन पाउंड रॉ कॉटन मंगवाए थे दूसरी कंट्री से। ठीक है, कितना? 2.5 मिलियन पाउंड रॉ कॉटन मंगवाए थे, मीन्स जो नॉर्मल कॉटन होती है उसको मंगवाए थे दूसरी कंट्रीज़ में। कब? 1760 में। लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्सपोर्ट करने के बाद, गुड्स बनाने के बाद इनके पास पैसे भी बहुत ज़्यादा हो गए थे। फिर 1787 में ये कितना इंपोर्ट करने लगे थे? 22 मिलियन पाउंड रॉ कॉटन।
ठीक है, डिफरेंस समझ में आ रहा है। 1760 में 2.5 मिलियन पाउंड ही रॉ कॉटन दूसरी कंट्रियों से मंगाते थे और फिर 1787 में कितना मंगाने लगे? 22 मिलियन पाउंड रॉ कॉटन दूसरी कंट्रियों से अपनी कंट्री के लिए, अपनी कंट्री में जो मतलब इंग्लैंड में जो कॉटन इंडस्ट्री थी उसके लिए मंगाने लगे। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ कि जिनकी कॉटन इंडस्ट्री थी, जो कॉटन मिल थी, वो काफ़ी ज़्यादा डेवलप हो गई थी और काफ़ी ज़्यादा सामान इनके बिक रहे थे। ठीक है, डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। Richard Arkwright created cotton mill. Richard Arkwright क्या किए हैं? कॉटन मिल को क्रिएट किए हैं। मीन्स कॉटन मिल जो बनाए हैं, कौन बनवाए हैं? रिचार्ड आर्कराइट। ठीक है, नेक्स्ट है आफ्टर 1840s, मतलब 1840 तक जब से ये कॉटन स्टार्ट हुआ 1760 के टाइम से, तब से 1840 तक कॉटन ही बहुत ज़्यादा हाईली डिमांड पे था। ठीक है, कॉटन ही इंडस्ट्री जो है बहुत ज़्यादा, और भी कई कॉटन इंडस्ट्री बन गई थी, कॉटन मिल बन गए थे और यही बहुत ज़्यादा डिमांड पे था। फिर इसके बाद 1840 के बाद आयरन और स्टील इंडस्ट्रीज़ भी डेवलप हुई। ठीक है, फिर 1840 में रेलवे लाइन भी स्टार्ट कर दिए, मीन्स जो रेलवेज लाइन बनाना स्टार्ट कर दिए, ट्रेन्स बनाना स्टार्ट कर दिए। फिर 1860 से, मतलब 1860 में फिर डिमांड हुई किस चीज़ की? आयरन और स्टील की डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। ठीक है, बहुत ही तेज़ी से इंक्रीज, मतलब डिमांड इंक्रीज हुई थी किस चीज़ की? आयरन और स्टील की 1860 में, क्योंकि अब इंग्लैंड में वैसे भी काफ़ी ज़्यादा वेल्थ हो गया था इनके पास और आयरन का रिच सोर्स ही था, आयरन के पास था ही, जिससे वो आयरन की इंडस्ट्री भी बना लिए और स्टील की इंडस्ट्री भी बना लिए। ठीक है, जिससे बाहर दूसरी कंट्रियों में भी आयरन और स्टील की डिमांड होने लगी थी। कब? 1860s में। Double value of cotton export, iron steel में डबल वैल्यू मिलती थी किससे? कॉटन एक्सपोर्ट से।
कॉटन में मान लीजिए वो एक्सपोर्ट कर रहे हैं, मतलब कॉटन मंगाए, फिर उसको बनाए, फिर एक्सपोर्ट किए, ठीक है। मान लीजिए उन्हें कितना मिल रहा है, ट्वेंटी मिलियन मिल रहा है कॉटन एक्सपोर्ट में, ट्वेंटी मिलियन। लेकिन जब वो आयरन और स्टील का एक्सपोर्ट करने लगे तो उनका कितना हो गया, डबल हो गया, मीन्स फोर्टी मिलियन होने लगा, ठीक है। ये एग्जाम्पल समझाने के लिए, ऐसा नहीं कि ट्वेंटी मिलियन ही उसमें हुआ था या फोर्टी मिलियन ही, काफ़ी ज़्यादा वैल्यू इन्हें मिलने लगी थी किस चीज़ में, आयरन और स्टील में, ठीक है। और जो भी ये कॉटन मिल थी उसमें काफ़ी हद तक इंडस्ट्री वर्क करती थी, उसमें लेबर्स भी लगे हुए थे जिनका अलग-अलग वर्क, मतलब अलग-अलग काम बांटे हुए थे कि हाँ इतने लोग ये वर्क करेंगे, इतने लोग ये वर्क करेंगे, तो उस हिसाब से वर्क होता था। और इंडस्ट्री भी मतलब जो मशीन थी वो करती थी। अब जैसे कुछ काम है लेबर का, जो भी कॉटन से टेक्सटाइल बन रहा है, जो कपड़े बन रहे हैं या जो थ्रेड बन रहे हैं, उसको उठा करके कहीं और रखना, उसमें कलर करना, ये सब चीज़ें जो है वो लेबर्स करते थे, ठीक है। अब बहुत ज़्यादा फैक्ट्रीज होने की वजह से भी जो बाहर गांव में जो लोग थे, जो छोटे-छोटे फार्मर्स थे, वो भी क्या आने लगे, यहाँ पर आने लगे और बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन भी इंक्रीज़ हो गई थी इंडस्ट्रीज़ की वजह से, क्योंकि अब यहाँ इंडस्ट्रीज़ बनी है तो बाहर कंट्रियों में भी और बाहर इंग्लैंड के बाहर जो दूसरे जगह है वहाँ पर से भी लोग आने लगे, क्योंकि वहाँ फार्मिंग में उतनी ज़्यादा इनकम नहीं हो पाती थी। इस वजह से वो सोचे कि हमारी क्या है, एक तरह से जॉब है उस इंडस्ट्रीज़ में, तो हम वहाँ पर जाकर वर्क करें। बाहर काफ़ी दूर दूर के लोग वहाँ पर वर्क करने के लिए आने लगे थे, ठीक है। अब ज़्यादा लेबर है तो क्या करेंगे, जो मशीन, जो भी इंडस्ट्री थी, जो उनके मालिक थे, उन्हें क्या करते थे, बहुत ही चीप लेबर प्रोवाइड हो जाता था उन्हें, मीन्स काफ़ी कम दामों में ही लेबर से वर्क करा लेते थे, ठीक है। क्लियर हुआ इतना? नोट कर लीजिए, नेक्स्ट टॉपिक पढ़ते हैं। नेक्स्ट है industrial revolution के इम्पैक्ट क्या थे, मीन्स industrial revolution से क्या इफेक्ट पड़े।
अब Industrial Revolution स्टार्ट हो गया, उससे जो कंट्री थी, नेशन की, मतलब काफ़ी अच्छा हो गया था, उससे वेल्थ भी काफ़ी अच्छी हो गई थी, काफ़ी आराम भी हो गया था, ठीक है, उतना वर्क करने में। लेकिन उसका इफेक्ट क्या पड़ा, गुड अच्छा पड़ा, अच्छा भी पड़ा और बैड भी, ठीक है। कैसे? अब वर्क करना आसान हो गया, उनकी इनकम अच्छी हो गई, और जो लोग आ, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे थे उस चीज़ पर, वो भी थोड़ा कम हो गया था। और बैड इफेक्ट क्या पड़े? बैड ये कि उससे बहुत ही ज़्यादा पॉल्यूशन भी हो रहा था, इस चीज़ का उन्हें वो आ, कुछ पता नहीं था, ठीक है। एयर पॉल्यूशन भी हो रहा था, वाटर पॉल्यूशन भी हो रहा था। ये क्या है, बैड इफेक्ट भी इस चीज़ से, Industrial Revolution से पड़ा। पहला इम्पैक्ट क्या है, अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन मतलब जो भी रूरल एरियाज थे, मीन्स जो विलेजेस थे, गांव थे, उतना ज़्यादा डेवलप नहीं थे। Industrial Revolution के बाद वो डेवलप हो गए, ठीक है, एक अर्बन एरियाज बन गए, टाउन्स बन गए, सिटीज़ बन गई। पहला है growth of new cities and industrial towns. नई और नए नए शहर बन गए, टाउन्स बन गए, ठीक है। जैसे कुछ सिटीज़ थी जैसे मैनचेस्टर, बर्मिंघम, शेफील्ड, लीड्स, ये सब कुछ नई सिटीज़ थी, मतलब एक गांव के तर, गांव की तरह था। अब इनकम अच्छी होने लगी थी, मीन्स पैसे काफ़ी हो गए थे, और उस जगह पर इंडस्ट्रीज़, मतलब उस जगह पर इंडस्ट्रीज़ है तो उसके आसपास के एरिया को क्या कर दिए और थोड़ा डेवलपमेंट उस चीज़ गांव में और डेवलपमेंट कर दिए, जिससे वो एक अर्बन एरियाज बन गए, ठीक है, एक सिटीज़ बन गई, टाउन्स बन गए। नेक्स्ट है growth of trade and commerce. Trade और कॉमर्स भी काफ़ी इंक्रीज हुआ, मीन्स ट्रेडिंग सिस्टम काफ़ी बढ़ा, ठीक है, का बहुत ज़्यादा सामान भी बना ले रहे थे, बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट भी कर रहे थे। पैसे होने की वजह से क्या हुआ, develop rail and road system, जिसकी वजह से रेल सिस्टम भी बनवाए, रेलवे सिस्टम पूरा बनाए और रोड सिस्टम भी बना, जिससे वो इजीली ट्रांसपोर्ट कर सके, ठीक है, जिससे वो सामानों को, अपने गुड्स को इजीली ट्रांसपोर्ट कर सके, ठीक है, ये भी है। नेक्स्ट है general prosperity due to mass production. Mass production से जनरल प्रॉस्पर्टी मीन्स जो उनकी समृद्ध समृद्धि हुई और उनका ज़्यादा क्या डेवलपमेंट हुआ, किससे, मास प्रोडक्शन से। अब मास प्रोडक्शन से कैसे, बहुत ज़्यादा सामान बनने लगा। अब बहुत ज़्यादा सामान बन रहा है, इंडस्ट्रीज़ में बन रहा है, तो उसका एक वैल्यू है, थोड़ा कम रेट में मिलेगी। और ईज़िली जो वहाँ के लोग थे जिनके पास कम पैसे हैं, वो भी उसे आसानी से उस चीज़ को खरीद सकते थे। ठीक है, अपने ज़रूरत की चीज़ों को आसानी से ले सकते थे। जब वैसे बनती थी, मतलब इंडस्ट्रीज से नहीं बनती थी, अब कोई एक आदमी बना रहा है उस चीज़ को, काफ़ी ज़्यादा उस पर मेहनत कर रहा, टाइम लग रहा है उस पर, तो वो सामान भी काफ़ी एक्सपेंसिव बिकेगा, काफ़ी जो उनका उस गुड्स का रेट होगा काफ़ी ज़्यादा होगा, तो उसे कोई जल्दी परचेज़ नहीं कर पाता था। कौन करते थे? जो वहाँ के किंग्स थे या जो बहुत बड़े-बड़े और जो लोग थे, वही लोग उस चीज़ को खरीद पाते थे। अब क्या हो गया, इंडस्ट्रीज़ में बहुत सी चीज़ें बनने लगी, बहुत ढेर सारे कपड़े बनने लगे, सामान बनने लगे। उससे क्या हुआ, जो पुअर पीपल थे, जो गरीब लोग थे, वो भी आसानी से उस चीज़ को खरीद सकते थे। उस चीज़ जो उनकी ज़रूरत की चीज़ें थी उसे आसानी से उसे परचेज़ कर सकते थे। ठीक है। इंक्रीज्ड नेशनल इनकम, जिससे उनकी नेशनल इनकम भी इंक्रीज़ हो गई। मास प्रोडक्शन, जितना ज़्यादा सामान बनेगा उतना ज़्यादा एक्सपोर्ट करेंगे, मीन्स उतना ज़्यादा सामान को बेचेंगे, जिससे उनकी जो नेशनल इनकम है, उनके पास पैसे जो है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गए थे। नेक्स्ट है slums, overcrowding and poor housing condition. जो वहाँ की हाउसिंग कंडीशन थी वो काफ़ी ज़्यादा पुअर हो गई थी। ओवरक्राउडिंग, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गई थी। Slums area means slums area मतलब जो एरिया था वो काफ़ी ज़्यादा गंदा एरिया था, उसमें कोई सैनिटेशन नहीं, कोई सफाई नहीं, ड्रेनेज सिस्टम नहीं था। तो ये सब चीज़ें। 1840 में मैनचेस्टर में वन एट, वन टेंथ पॉपुलेशन से ज़्यादा पॉपुलेशन क्या थी, स्लम्स एरिया में रह रही थी। किस जगह पर? मैनचेस्टर, इंग्लैंड में जो सिटी है मैनचेस्टर, वहाँ पर। ठीक है, कब? 1840 में। कैसे हुआ? कोई इंडस्ट्रीज बनी तो वो इंडस्ट्रीज या तो वहाँ पर बनेगी जहाँ पर कोल ज़्यादा निकल रहा है, जहाँ पर कोल माइनिंग हो रही है, सी के किनारे हो बन रहा है, वहाँ पर इंडस्ट्री है। अब उस इंडस्ट्री में वर्क करने के लिए वहाँ पर जो लेबर्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा है, बाहर से भी लोग वहाँ पर आ गए थे, पॉपुलेशन काफ़ी ज़्यादा हो गई थी, एरिया कम पड़ रहा था और वहाँ के जो घर थे वो काफ़ी ज़्यादा मतलब एकदम अंधेला अंधेला पूरा बना हुआ था, एकदम डार्क एरियाज थे, कोई वेंटिलेशन नहीं, कोई ड्रेनेज सिस्टम नहीं, कोई सैनिटेशन नहीं। ये सब चीज़ें की वजह से क्या है, वो स्लम एरिया हो गया, पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा हो गई और जो हाउसिंग कंडीशन थी वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। ठीक है, वहाँ पर घर ऐसे बने हुए थे कि वहाँ घर के अंदर लाइट जो है वो बिल्कुल इंटर नहीं कर रही थी, एकदम डार्क डार्क था पूरा। तो ये सब चीज़ें क्या है, इम्पैक्ट है, इसे नोट कर लीजिए और हम नेक्स्ट इम्पैक्ट देखते हैं। नेक्स्ट है disappearance of small farms and farmers. Disappearance मतलब कि जो छोटे छोटे फार्म्स थे, जो जो थोड़ी बहुत खेती होती थी छोटे एरियाज़ में, या जो छोटे फार्मर्स थे, ये क्या हो गए, धीरे धीरे ये सब चीज़ें ख़त्म होने लगी थी। जो फार्मर्स थे वो सब ख़त्म ख़त्म होने का मतलब ये सब चीज़ें गायब होने लगी थी। सब क्या हो गया, जिनके पास ज़्यादा पैसा था वो क्या कर लिए, जो फार्म्स थे, जो छोटे छोटे खेत थे, छोटे छोटे फार्मर्स थे, उनके खेतों को क्या कर दिए, बांध दिए, मतलब इस पर कोई खेती नहीं कर सकता, ऐसा कर दिए, जिसकी वजह से फार्मर्स हैं, अब उनके पास इतना ज़्यादा पैसा नहीं है, उन्हें वर्क करना है, ठीक है, और अगर फार्मिंग से नहीं हो रही तो कहीं ना कहीं वर्क करना है, जिससे वो कहाँ आने लगे, इंडस्ट्रीज़ में। और जो बड़े लोग थे वो ऐसे इसीलिए करते थे कि जिससे जो गांव के लोग हैं, जो छोटे फार्मर्स हैं, वो यहाँ आ जाएं, सिटीज़ में आ जाएं और उनकी इंडस्ट्रियों में वर्क करें। ठीक है, 1850 में half of England population lived in cities. 1850 में आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन इंग्लैंड की वो सब सिटीज़ में आ गई थी। जो बड़े फार्मर्स थे, जो जिनके फार्मर्स के पास काफ़ी पैसे थे, काफ़ी ज़्यादा लैंड थी, तो वो अपना मशीन से ही जो भी प्रोडक्शन होता था वो करते थे, एग्रीकल्चर करते थे। नेक्स्ट है moral downfall of society. Society में मोरल डाउनफॉल हुआ, क्यों? क्योंकि जो रिच थे, अब उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे होने की वजह से वो गलत काम करना स्टार्ट किए थे, जैसे ड्रिंकिंग है, गैम्बलिंग, गैम्बलिंग मतलब जुआ खेलना, क्राइम, सिन, अपराध करना स्टार्ट कर दिए, पाप करने लगे। रिच क्यों कर रहे थे? क्योंकि उनके पास बहुत ज़्यादा पैसे थे। और पुअर क्यों कर रहे थे? क्योंकि उनकी जो मतलब वो बहुत ही ज़्यादा गरीब हो गए थे, बहुत बिल्कुल पैसे नहीं थे, इस वजह से वो ऐसा काम करना स्टार्ट कर दिए थे।
नेक्स्ट है breakdown of traditional family system. Traditional family system मतलब जब इंडस्ट्रीज नहीं थी, इससे पहले जो फैमिली थी वो एक साथ रहती थी, ठीक है। लेकिन जब से इंडस्ट्रीज आ गई उससे क्या हुआ, लोगों से ज़बरदस्ती वर्क कराते थे। जो फैमिली थी वो ये नहीं चाहती थी कि मतलब जो हम वर्क कर रहे हैं वो मेरे रिलेटिव्स करें या मेरे चाइल्ड करे, इससे उन्हें दूर रखने लगे या फिर वो खुद दूर होने लगे, ठीक है। इससे बहुत सी बहुत ज़्यादा डाइवोर्स सिस्टम, मतलब डाइवोर्स बहुत ज़्यादा होने लगा था मैन और वुमेन के बीच में। क्यों? क्योंकि वर्क इंडस्ट्रीज़ में ज़बरदस्ती वर्क कराते थे, मैन नहीं चाहते थे कि वुमेन मतलब उनकी वाइफ करे या फिर ये सब था उनके चाइल्ड करे, जिससे अनाथ बच्चे भी बहुत ज़्यादा हो गए थे इस टाइम पे, ठीक है। सब लोग दूर होने लगे थे इंडस्ट्रीज़ को छोड़ करके, और इंडस्ट्री में वर्क बहुत कराते थे, लेकिन उनकी जो वेजेस थी, जो उन्हें पैसे देते थे लेबर को, वो बहुत ही कम देते थे, जिनकी, जिससे उनकी लाइफ जो है वो अच्छे से स्पेंड अपनी नहीं कर पाते थे, ठीक है। नेक्स्ट है exploitation of the workers. Exploitation of the workers means जो वहाँ के वर्कर्स थे, जो इंडस्ट्रीज में वर्क करते थे, उनका शोषण कैसे करते थे। जो वहाँ के वर्कर्स थे, जो जो चाइल्ड थे, जो छोटे बच्चे थे, वहाँ पर कोई ऐसा नियम नहीं था, कोई ऐसे लॉ नहीं थे। अभी क्या है, यहाँ पर फोर्टीन एज से कम के जो बच्चे हैं उनसे चाइल्ड लेबर नहीं कराना है, ठीक है, चाइल्ड लेबर मना है, तो ये सब चीज़ें। लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं था, दस साल के बच्चे से भी कराते थे, पंद्रह साल के बच्चे से भी कराते थे और कंटिन्यूअसली वर्क कराते थे। कोई वर्क की कोई लिमिट नहीं है कि मान लीजिए वो बच्चे हैं तो उस हिसाब से उनका वर्क हो, छः घंटा, सात घंटा या पाँच घंटा, ऐसा नहीं था। कंटिन्यूअसली सिक्सटीन आवर्स, फिफ्टीन आवर्स उनसे वर्क करवाते थे। और मैन को तो कुछ मिलते थे पैसे, लेकिन वुमेन और चाइल्ड को और भी बहुत कम पैसे देते थे, ठीक है। काम पूरा दिन कराते थे, बहुत टाइम तक कराते थे, लेकिन जो उनकी वेजेस थी, जो उनकी इनकम थी, बहुत ही लो थी, ठीक है। क्लियर हुआ इतना? नोट कर लीजिए। नेक्स्ट इम्पैक्ट देखते हैं। नेक्स्ट है कैपिटलिज्म। कैपिटलिज्म मतलब क्या है? इनकम, पैसे, वेल्थ, ठीक है।
इसके क्या इम्पैक्ट पड़े? Rise of capitalism. Rise of capitalism means जो इनकी इनकम थी नेशन की वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गई, इनकी जो वेल्थ है वो बहुत ही ज़्यादा राइज हो गई थी, इंक्रीज हो गई थी। क्यों? क्योंकि बहुत ज़्यादा सामान बनाने लगे थे, उस चीज़ को बहुत ज़्यादा सेल करने लगे थे, बेचने लगे थे, एक्सपोर्ट करने लगे थे। और कॉलोनियल पावर की वजह से वो दूसरी जगहों पर भी इनका कंट्रोल था, दूसरे कंट्रियों में वहाँ से एक चीप रेट पे सामान मंगाते थे, इंडस्ट्रीज़ में सामान बनवाते थे। इसके बाद जो भी वहाँ पर वर्कर्स थे उन्हें बहुत कम पैसे देते थे, जिससे किन, अ, किसका फ़ायदा होता था, जो वहाँ के इंडस्ट्री के मालिक थे। जो इंडस्ट्री के मालिक थे उनके पास और ज़्यादा बचत होने लगी और उस सामान को काफ़ी महंगे दामों में दूसरी कंट्रियों में बेचते थे। इससे बहुत ही ज़्यादा कैपिटलिज्म जो है वो राइज हो गई थी, मीन्स जो वेल्थ है वो काफ़ी इंक्रीज हो गई थी। इंपीरियलिज्म, कैपिटलिज्म मतलब क्या है? वेल्थ। इंपीरियलिज्म, इंपीरियलिज्म मतलब क्या है कि इसका मतलब होता है कि जो जिस कंट्री के पास मान लीजिए बहुत ज़्यादा पैसा है, जो उसकी वेल्थ बहुत ज़्यादा पैसा है उनके पास, वो इस वजह से वो दूसरी कंट्रियों पर, दूसरी जगहों पर कंट्रोल करे, यही क्या है? इंपीरियलिज्म। ठीक है। 1817 to 1940 AD, almost all the countries of Asia and Africa had become under the control of one or other colonial power. England के पास काफ़ी ज़्यादा पैसे होने की वजह से वो दूसरी कंट्रियों पर भी अपना कब्जा कर लिए थे, उस पर पूरा इनका कंट्रोल था। ठीक है। ज़्यादातर जो एशिया और अफ्रीका की कंट्रीज़ थी 1817 से 1940 एडी तक ज़्यादातर जो कंट्रीज़ थी एशिया और अफ्रीका की वो एक दूसरे के ऊपर क्या थी, मतलब कोई कंट्री दूसरे के ऊपर कंट्रोल की हुई है, पूरा कंट्रोल जो है उसके अंडर में है, दूसरी कंट्री दूसरे के ऊपर, तो ये सब पूरा सिस्टम था। Impoverishment of masses, impoverishment of masses मतलब जो वहाँ के लोग थे, ठीक है, उनकी कंडीशन काफ़ी ख़राब हो गई थी। जैसे, जैसे जो लेबर्स थे, जो वर्कर्स थे, जो पहले वर्क करते थे, ठीक है, वो पहले अपने गांव में जो भी पॉट्स बनाते थे या फिर जो भी उनका वर्क था वो करते थे, कारपेंट्री करते थे, उससे उनकी जो भी इनकम हो जाती थी वो उनके लिए सफिशिएंट थी। लेकिन जब इंडस्ट्रीज़ में आ गए, उसमें वर्क करने लगे, उससे उनकी जो भी यूजेस हैं, जो भी उनकी लाइफ में जो उन्हें चाहिए, जो उनकी डेली यूजेस है, वो भी उन्हें पूर पूरी नहीं हो पाते थे। ये भी एक प्रॉब्लम थी उनकी। और उनके जो वर्क थे वो भी छूट गए थे, जो पहले वर्क करते थे वो भी छूट गए थे, क्योंकि जो बड़े, जो जिनके पास काफ़ी पैसा था वो सब उस सब वर्क को बंद करा दिए कि ये सब नहीं करना है, अपनी फैक्ट्री से बुला लिए, उससे उनसे ज़बरदस्ती वर्क कराते थे, ठीक है। और जो भी मान लीजिए जो छोटी, जो काफ़ी छोटी इंडस्ट्रीज़ हैं, छोटी मशीनरीज हैं, उतना सामान उनका नहीं बन पा रहा है, लेकिन जो भी उनसे उनकी इनकम हो रही है वो सफिशिएंट है उनके लिए, उसे भी बंद करा दिए। उन, उससे भी क्या हुआ, उन जो लोग थे उनका बहुत ही ज़्यादा नुकसान हुआ था। नेक्स्ट है excessive control of capitalist on politics. Excessive control मतलब जो पॉलिटिक्स है उसमें भी किसका कंट्रोल हो गया था, जिसके जिसकी जो कैपिटलिस्ट है, मीन्स जिसके पास पैसे बहुत ज़्यादा हैं, जिस इंसान के पास वेल्थ बहुत ज़्यादा है, वो ही वही क्या कर रहा था, पॉलिटिक्स पर भी उसका पूरा कंट्रोल था। जो भी वहाँ पर जो नेशन है उस पर कंट्रोल करना, मतलब एक तरह से कह लें पूरा राज करना करने लगे थे। कौन, जिसकी जो कैपिटलिज्म है वो बहुत ज़्यादा थी, मीन्स जिसके पास बहुत ज़्यादा पैसे थे वो पॉलिटिक्स पर भी पूरा उनका कंट्रोल था। समझ में आया इतना? नेक्स्ट देखते हैं, इसे नोट कर लीजिए। नेक्स्ट है सोशलिज्म। सोशलिज्म मतलब क्या है? सोशलिज्म मतलब एक थॉट है, एक थिंकिंग है किनकी, जो सोशल सोशलिस्ट थे, ठीक है, जो सामाजिक लोग थे, उनकी ये थिंकिंग थी और ये कहते थे कि ये चीज़ गलत हो रही है कि इंडस्ट्रीज़ में मैन से काम करवा रहे हैं, वुमेन से काम करवा रहे हैं, बच्चों से काम करवा रहे हैं और काफ़ी टाइम तक काम करवा रहे हैं, sixteen hours seventeen hours continuously work करा रहे हैं, फिर भी उनकी वेजेस जो है, जो उनके इनकम है वो काफ़ी कम है, तो ये चीज़ें गलत हैं, ठीक है, ऐसा नहीं करना चाहिए। जिस हिसाब से उनका काम हो रहा है उस हिसाब से उन्हें पैसे भी मिलने चाहिए।
और वर्क की एक लिमिट कर दीजिए कि इतने से इतने टाइम तक उन्हें वर्क करना है और सबके वर्क बांट दीजिए, डिवाइड कर दीजिए कि इस आ, मतलब इन लोगों को ये वर्क करना है और इतने टाइम तक वर्क करना है, ठीक है। ऐसे कर दीजिए, उससे लोगों को भी कोई दिक्कत नहीं होगी और आपको भी ठीक रहेगा। ये सब चीज़ें थी। और अगर सोशलिस्ट जो थे ये कहते थे कि अगर आप फ़ायदा ही अपना देखेंगे तो उससे दूसरे लोगों का भी नुकसान हो रहा है। जो बहुत ज़्यादा जिनके पास पैसे हैं, जो रिच है, वो और रिचर होते जा रहे हैं, जो पुअर है वो और पुअरर होते जा रहे हैं, ठीक है। ये चीज़ें गलत हैं, इसको चेंज करना चाहिए। कुछ दो सोशलिस्ट थे, कौन? कार्ल मार्क्स, और भी कई सोशलिस्ट थे जो इस चीज़ पर आ, मतलब बातें करते थे या और दूसरे लोगों को कहते थे कि हमें अपने हक के लिए लड़ना चाहिए, ठीक है। कार्ल मार्क्स और फ्रेडरिच एंजल्स, इन्होंने मतलब ये भी सोशलिस्ट थे। कार्ल मार्क्स क्या किए, <coughs> ये कहने लगे कि जो वर्क है, एक वर्क करने की एक टाइम लिमिट दे दीजिए और उनकी जो वेजेस है उनको भी फिक्स कर दीजिए। फिक्स करने का मतलब जो भी उनका जितना वर्क है उस हिसाब से उन्हें पैसे दीजिए, बहुत कम मत दीजिए कि जिससे उनकी लाइफ जो है वो अच्छे से वो अपनी लाइफ को स्पेंड ना कर सके, अपनी ज़रूरतों अपनी ज़रूरत को पूरी ना कर सके। ये सब चीज़ें कहें। 1817 में 1870 में socialist ideas spread through Europe. ये आइडिया यूरोप में स्प्रेड हुआ। कब? 1817 में। लेकिन उसमें भी देखते हैं, पहले ये देखते हैं, workers in England and Germany fight for better living. जो वर्कर्स थे इंग्लैंड के और जर्मनी के, ये वर्कर्स जो इंडस्ट्रीज़ में वर्कर्स थे, ये सब फाइट करने लगे। मीन्स जो उनके इंडस्ट्रीज़ के मालिक थे उनसे फाइट कर रहे हैं कि हमें हमें हक का, हमारा जो जितना हम वर्क कर रहे हैं उतना हमें पैसे चाहिए, हमें भी एक बेटर लाइफ जीना है। ऐसे स्लम्स एरिया में या एकदम पुअर तरीके से हमें नहीं रहना, हमें भी, हमारी भी बहुत सी चीज़ें मतलब ज़रूरतें हैं, हमें भी पूरी करना है। लेकिन काफ़ी वर्कर्स फाइट किए इस पर, लेकिन जो वहाँ की गवर्नमेंट्स थी और ये भी था कि जो वर्कर्स हैं उन्हें भी पूरा जो दूसरे जो बड़े लोग हैं उनका जो अधिकार है वो इन्हें भी मिलना चाहिए, राइट टू वोट इन्हें भी होना चाहिए, ये भी गवर्नमेंट को चूज़ कर सकें, ये पावर भी इनको मिलनी चाहिए। और चाइल्ड लेबर बंद करना चाहिए, जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनसे वर्क नहीं कराना कराना है, और अगर करा भी रहे तो उसकी भी एक लिमिट कर दीजिए। गवर्नमेंट इस चीज़ पर नहीं मानी है, वर्कर्स काफ़ी फाइट किए हैं उस चीज़ पर, लेकिन गवर्नमेंट उस चीज़ पर राज़ी नहीं थी। ये था कि जो जैसा इंडस्ट्री के मालिक जो है जो जैसा चाहते हैं वैसे वर्क करा सकते हैं। Soviet Union was first state to be based of Marxist socialism. Marxist की मार्क्सिस्ट की जो सोशलिज्म थी, मीन्स जो इनके थॉट्स थे, जो इनकी थिंकिंग थी कि वर्कर्स को पूरे पैसे देने चाहिए, उन्हें भी एक अलग से मतलब वो भी अच्छे घरों में रह सकें, स्लम्स एरिया में ना रहें। तो ये सब चीज़ें सबसे पहले किस जगह पर अपनाई गई है? सोवियत यूनियन। सोवियत यूनियन ये पहला स्टेट है जो इस चीज़ पर बेस्ड हुआ है, मीन्स इस चीज़ को अपनाया है। ठीक है, कौन? सोवियत यूनियन। समझ में आ रहा है? सोवियत यूनियन पहला स्टेट है जो मार्क्सिस्ट की सोशलिज्म को अपनाए थे। क्लियर हुआ इतना? समझ में आया? यहाँ से nine C chapter industrial revolution complete हुआ। ये लास्ट चैप्टर था। यहाँ से हमारा क्लास नाइन्थ हिस्ट्री का सिलेबस पूरा कंप्लीट हो गया है। ठीक है, जितने भी चैप्टर्स हैं वो सब की वीडियो आपको चैनल पर प्रोवाइड है, वहाँ से जा कर के सारे चैप्टर्स को देख लीजिएगा। Thank you for watching this lecture.